16 जुलाई 2019 मिठा मिठा बाबा करते मीठी बच्ची दुख हरता सुख करता एक बाप है वही तुमारे सब दुख दूर करते मुनशे किसी के दुख दूर करने साथ विश्व में अशान्ती का कारण क्या है फिर शान्ती स्थापन कैसे होगी विश्व में अशान्ती का कारण है धेर सारे धार कल्यूप के अंत में जब अनेकता आ जाती है तब अशान्ती है बाप आकर एक सत्य धर्म की स्थापना करते वहाँ शान्ती हो जाती हो तुम समझ सकते हो कि इन लक्ष्मी नारैन के राज्य में शान्ती थी जब इस पृट्वी पर लक्ष्मी नारैन का राज्य था तो शान्ती थी पवित्र धार्म पवित्र कर्म थे कोई भी और पवित्र कर्म गलत कर्म नहीं करते हो कल्यान कारी बाप फिर से वो नई दुनिया बना रहे हैं उसमें अशान्ती का नाम ने हैं अशान्ती का नाम ने हैं ओम शाम रुवानी बाग बैट रुवानी बच्चों को समझाते हैं रुवानी बाग को ही ग्यान का सागर का जाता है ये तो बच्चों को समझाया है बंबे में भी बहुत सोशल वरकर्स हैं उनकी मीटिंग होती रहती है बंबे में खास जहां मीटिंग करते हैं उनका नाम है भारतिये विद्या भवन अब विद्या होती है दो बरकार की एक जिस्मानी विद्या जो सकुलोमी दी जाती है अब उनको विद्या भवन कहते हैं जरूर कोई दूसरी चीज है अब विद्या किसको कहा जाता है ये तो मुनुशे नहीं जाती है विद्या किसे कहा जाता है ये तो मुनुशे नहीं जानती परम पिता परम आत्मा ही ज्यान का सागर है कृष्ण को ज्यान का सागर नहीं कहेंगे शिव बाबा की महिमा अलग भारत वासी मुझ पड़े हैं गीता का भगवान कृष्ण को समझ बैठे हैं तो विद्या भवन आदिक खोलते रहते हैं समझते कुछ भी नहीं विद्या है गीता का क्या वो ज्यान तो है एक बाप में जिसको ज्यान का सागर कहा जाता है जिस मुनशे मात्र जिसे मुनशे मात्र जानते ही नहीं जो गीता का ज्यान आप परम पिता परम अत्मा सुनाते हैं पोई मुनशे मात्र जिस ज्यान को जानता ही नहीं भारत वास्यों का धर्म शास्र तो वास्तों में है एक सार्व शास्त्र मई शिरो मनी भगवत कीता अब भगवान किसको का जाए वे भी इस समय भारत वासी समझते नहीं या तो कृष्ण को कह देते हैं या राम को या आपने आपको ही कह देते हैं आत्मा सु परम आत्मा अब तो समेत भी तमो परधान रावन राज्य है ना तो बच्चे जब किसको समझाते हो तो बोलो शिव भगवानो वाच पहले तो ये समझें कि ज्ञान का साग एक ही परम पिता परम आत्मा है ये की ही परम पिता परम आत्मा है जिसका नाम है शिव शिव रात्री भी मनाते हैं पर तो किसको भी समझ में नहीं आता जरूर शिव आया हुआ है तब तो रात्री मनाते हैं तुम बच्चे जब किसको समझाते हो तो बोलो शिव भगवानो वाच पहले तो ये समझें कि ज्ञान सागर एक ही परम पिता परम आत्मा है जिसका नाम है शिव शिव रात्री भी मनाते हैं पर तो किसको समझ में नहीं आता जरूर शिव आया हुआ है तब तो रात्री मनाते हैं शिव कौन है ये भी नहीं जानते हैं बाप कहते हैं भगवान तो सब का एक ही है सब आत्माएं भाई भाई हैं आत्माओं का बाप एक परम्पिता परमात्मा है उनको ही ज्ञान सागर कहेंगे देवताओं में यह ज्ञान है नहीं कौन सा ज्ञान नहीं रच्चाइता और रचना के आदी मध्य अंत का ज्ञान किसी में भी कोई नहीं जानता कि स्रिष्टी की रचना काब किसने कैसे की कहते भी हैं प्राचीन रिशी मुनी जिन्होंने वेदों की रचना की उन्होंने भी कहा कि हम नहीं जानते परमात्मा ने स्रिष्टी को काब कैसे रचना देवताओं में ग्यान कोंसा है, देवताओं में ये ग्यान नहीं है, कौन सा ग्यान नहीं है, श्रिष्टी की रचना काब कैसे रची गई, उनको भी नहीं मालूम के ये श्रिष्टी काब किसने की, चारों वेदों में कहीं नहीं लिखा कि परमात्माने श्रिष्टी को कब कैसे रची, चारों वेदों में लिखा, अब वेदों के बाद लिखे गए पुरान, पुरान है गपोड ग्रंद जिसमें दुनिया भर के गपोड़े जिनका कोई सिर नहीं पैर मैं अभी मैं स्वेरी रिकोर्ड कर रहा था उसमें कहा कि ब्रह्मा उसको सनतकुमार है उनको कहता है कि सनत कुमार तुमारे पिता जो है जब मत्सर हो गए धर्म विरुद हो गए धर्म से हीन हो गए तो उनका पांचवाशिर गायब हो गए तब वो मेरे पास आए तब वो मेरे पास आए तो मैंने उनको आप पांचवाशिर ब्रह्मा को पांचवाशिर कभी किसी नहीं नहीं दिखा है वह तो उसने लिख दिया पांच से अब पंचा नन किसको का जाता है कि सिर को का जाता है कि क्योंकि वह एक धिगा खड़ावकर पांच तरफ का ध्यान कर सकता है अब मुँ तो उसका एक ही है ना ब्रह्मा के चार मुँ लगा दिये कहीं तीन मुँ लगा दिये वास्त्विक्ता परमपिता परमात्मा समझाते मैं आकर ज्ञान देता हूं इस ब्रह्मा के मुख से जो चारों दिशाओं में पहलता है अब चारों दिशाओं में वह ज्ञान पहला उन्होंने चार मुँ लगा दिखा दिये ना तो उसके कोई चार मुँ होते हैं ना पांच मुँ होते हैं ना तीर मुँ होते हैं मुझ तो एक ही होता है, बताते हैं कि अब दुनिया को तो पागल बना के रख दिया ना, आप उन्होंने चतुरानान, पंचानान लिख दिया, अब उससे उन्होंने बनाई नहीं, वो तो कहानी में लिख गए, अब वो तो मुहावरा था, पंचानान, चतुराना, अब उन्ह जिसको मर्जिया लगा तो क्या फर्ग पड़ता है। लिखा उन्होंने कि वो चारों तरफ का ध्यान देने वाला, चारों तरफ का परचार करने वाला, वे भी इस ग्यान को नहीं जानते। वेद भी वेदों लिखा ने इती ने इती हम नहीं जानते सिर्ष्टी की रचना कैसे भी। वही जानते नहीं तो भारतवासी जो अब एक दम तमो परधान हो गए हैं वो कैसे जान गए। वेदों के रचेटा नहीं जान सके देवता नहीं जान सके और यह जो एक दम तमो परधान ब्रस्ट हो गए हैं जिनको A, B, C, D का पता ने वो बताओ बता रहे हैं कि हम सिर्ष्टी को जानते हैं प्रमात्मा को जानते हैं कैसे बचाते हैं। इस समय साइंस का गमंड भी कितना है। ऐसे रिकोर्डिंग करके नाम नाशा का लगा देते हैं। उन्होंने सुर्य के पास जाकर के धोनी सुनी हैं ओम की धोनी आ रही है। देखो। वह एक चित्र बना देते हैं। सूरज दिखा देते हैं। और वहां से ध्रीन निपर आप वीडियो बनाकर बेद देते हैं दुनिया भावनावश इस साइंस दोरा समझते हैं भारत स्वर्ग बन गया है पहले कुछ भी नहीं था अब स्वर्ग है पहले सुना था कुछ आप टेलिविजन ले लो मुबाइल ले लो क्या ले लो कि इसको माया का पॉंप कहा जाता है पा फाल आफ पॉंप का एक नाट्ट कुदी है ना मलेक बहुत सुंदर शहर था कैसे वो नस्ट हुआ उसका एक स् चित्र बनाया था कैसे कर उसको देश निकाला दिया गया कहते भी है कि इस समय भारत का पतन है सत्युग में उठान है अब पतन है सत्युग में सबका उच्छी वस्ता होती है और कल्यूग में अज़ सबका एक दम तमो पद्धान पतित हो गए हैं इसलिए उनका जो क्रेक् यह to अगे अगलया है अफम सत्या पताल में चला गया पूंब कि ऑन्धिक आफिओ करें कि यह कैजी है और डुंगरे कि यह ने समझ रहे कि हमारा आ क्रेक्टर यह बाटम में चला बिल्कुल खतल हो जो यह कोई स्वर्ग थोना है यह तो माया का पांप है दिखाला है कि जा इतनी प्रफिते बाहर चुना अंदर पर क्या बोलते ऐसे अंदर मिटी बाहर चुना बला ऐसे कुछ उपर से सुंदर-सुंदर लगरे मकान और अंदर एकदम कि अब इनको खतम तो हो नहीं है निशचे समझे है विमान Bay, बड़े मैल ने को था मरता है तो कहतेँ है अश्चा अब स्वर्ग में गया credible का था अब स्वर्ग में गया तो पहले पहले का था तो कर्या तुम कहां रहते हो स्वर्ग में रहतो कि नर्फ में ये तो रावन का कौंप है बेहद का बाप स्वरक की स्थापना कर रहे हैं इस समय है चटा बेटी माया और इश्वल में पहुत है इश्वर में माया और इश्वर ये दुनिया की ये है भार्ख्वास्यों को समझाना पड़े है दुख तो अजुन बहुत आने वाले, ऐसा होना चाहिए नहीं, डुख तो अजुन बहुत आने है, अब भगवान भी डुख खतम कर देए, दुख तो अभी बहुत आने है, अथा दुख आना है, स्वर्ग तो होता ही सत्युग में, कल्युग में हो ना सेके, ये भी किसी को पता ने, पुर्षय उत्तम संग किसको कहा जाता है, ये भी बाप समझाते हैं, ज्यान है दिन, भक्ति है रात, अंधियारे में धक्के खाते रहते हैं, वगवान से मिलने के लिए, कितने वेज शासरादी पढ़ते हैं, ब्रह्मा का दिन और रात, सुब्रामनों का दिन और रात, सच्चे मुख वन्शावल ब्रामन तुम हो, वे तो कल यूगी कुख वन्शावली ब्रामन हैं, तुम हो पुर्शो उत्तम संगम यूगी ब्रामन, ये बाते और कोई नहीं जानते, ये बाते जब समझें, तब गुद्धी में आए, कि हम ये क्या कर रहे हैं, बारत सतो परदान था, जिस को ही स्वर् कहते हैं, तब तो नर्क से स्वर्ग में जाते हैं, वहाँ शांती भी है, सुख भी है, लक्षमी नारण का राज्य भी है, तुम देखते हो, क्या देखते हो? पिर तुम उन्हें समझा सकते हो, मुनशों की विर्दी कैसे कम हो रहे हैं, पहले विर्दी बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, आज जनसें क्या बढ़ रही है, बढ़ रही है, सारे को टेंशन हो रही है, कि दुनिया की जनसें क्या बढ़ती जा रही है, कम करो, कम करो, बाबा के तो तुम समझा सकते हो क्या समझाओगे आप उनको उनको समझाएंगे कि ये family है पर्मात्मा की ये family है पर्मात्मा की वो अपने अप control करेगा हमने ठेका लिया इसको control करने का हम क्यों अपना दिमाग खराब करे ये जिसकी family है वो करेगा को वह और व करेंगे अच्छा तुम बडे श्याने को इसलिए भगवान का नाम रो बाबा किते मेरा नाम लो तुम कहो गए कि हम करेंगे बाष चुप ब्रम्चरिय का नाम लिए चुप जाके मरोधा बन्तु दुनिया वाले इस बात को समझ लेंगे बाबा भगवान में तो वो विश्वास करते हैं बाबा केते उनको कहो कि ये फैमिली किसकी है यदि ये फैमिली परमात्मा की है तो तुम क्यों परिशान हो रहे हो वो अपने आप इसको प्लानिंग करेगा कई मुल्यों में बाबा ने कहा इसक्षा वो स्वस्त मंत्री फैमिली प्लानिंग का जो मिनिस्टर है उसको जाके बताओ ये फैमिली सिर्व बाबा की है, ये फैमिली की प्लानिंग वो करेगा, तो मारी फैमिली प्लानिंग काम्याब नहीं हुने वाले है। ये बाबा ज्यान देना चाहता है ना, बाबा हमें ट्रेनिंग दे रहा है कि कैसे उनको समझाओ, समझा तो सारे रहे हैं, पर तु कैसे समझाओ, क्योंकि तुम कहोगे कि हम समझा रहे हैं, तो आपकी वैल्यू, मेरी वैल्यू और सिर्व बाबा की वैल्यू में अंतर हैं। … पुरानी दुनिया काल यूग नहीं तो है तौ का मनुश्पेञ विर Cleveland yüz hitting-मृ-सने क्रूंचा किरें Всемियों के विरिदीख कैसे कम हो सकती है, विरिदीर विर्द्व कैसे कम हो सकती है, अशंति है रहता है, विर han taking is to be free the new world दुनिया में तो है इस शंति है स्वर्ग में शान्ती है ना उनको ही आधिस्वनातन देवी दीवता धर्म कहा जाता है हिंदू धर्म तो अभी का है इनको आधिस्वनातन धर्म नहीं कह सकते हैं सब अभी पुकारते हैं हम पतित है पतित पावन आओ अब प्रशन है पतित पावन कौन बुला तो सारे रहें कृष्ण को तो नहीं कहेंगे पतित पावन परम पेताप परम आत्मा ही ग्यान का सागर है वही आकर पढ़ाते हैं ग्यान को पढ़ाई कहा जाता है सारा मदार गीता पर है अभी तुम परदर्शनी म्यूज़म आदी बनाते हो लेकिन अभी तक बीके का अर्थ नहीं समझते हैं समझते हैं ये कोई नया धर्म है सुनते हैं समझते कुछ नहीं है बाप ने कहा है कि बिल्कुली तमो परदान पत्थर बुद्धी है इस समय साइंस घमंड भी है बहुत बन गए हैं साइंस से ही अपना विनाश कर लेते हैं आएसे नहीं शंकर बिनाश करते है और किसी आँख खूडता है आग लग जाती थे ऐसे कुछ नहीं है जो कुछ बनाते हैं इस पुरानी स्रिष्टी के विनाश के लिए विनाश हो तब तो फिर नई दुनिया की जय जयकार अग्यों ये तो समझते हैं इस्त्रियों को का द दुख कैसे दूर करें परंतु मुनुश्य थोड़े किसको दुख दूर कर सकते हैं दुख हरता सुख करता तो एक परम पिता परम आत्मा है देवताओं को भी नहीं कहेंगे किर्ष्ण भी देवता हो गया भगवान नहीं कह सकते ये भी समझते हो समझते नहीं जो समझते हैं वो ब्रामन बन औरों को समझाते भी हैं जो खुद समझाएगा तो औरों को समझाएगा भी से जो राजपद या वे आदि सनातन देवी देवता धरम के हैं वो निकल आते हैं लक्ष्मी नार्यन स्वर्ग के मालिक कैसे बने, क्या करम किया, जो विश्व के मालिक बने, इस समय कल यूग अंत में तो अनेक अनेक धर्म है, तो अशान्ती है, नई दुनिया में ऐसे थोड़ी होता है, अभी ये संगम यूग है, जब कि बाप आका राज यूग सिखलाते ह आत्मा शरीर लेकर करम करने जाती है, शिव है परम पिता परमात्मा, उनकी महिमा बिलकुल अलग है, आत्मों की महिमा अलग है, बच्चों को ये पता है, रादे किस्न ही लक्षमी नारायन बनते हैं, लक्षमी नारायन के दो रूप कंबाइन करते हैं, तो उसे विष्णू कहते हैं, फर्क तो है न, बाकी चार बोजावाला, आठ बोजावाला कोई मुनुशे नहीं होता है, देवियों आदी को कितनी बोजाएं दे दी हैं, तब जब सारी सिस्टी पतित हो जाती है, तब आकर सारी सिस्टी को पतित से पावन बनाते हैं, बाप केते हैं, मैं हूँ गरीब निवाज, मैं आता है तब हुझ जब राजे भारत एकदम गरीब बन जाता है, राव का ग्रेंड बैट जाता है, ब्रेस्पती की दशा थी, अब राव का ग्रेंड लग गया है, भारत में तो क्या सारे वर्ड पर इस समय बाप पिर कहते हैं, भारत में मैं आता हूँ, आकर नई दुनिया स्थापन करता हूँ, डब से ताजश्वर का मालिक बनाता हूँ, पांच जार वर्ष हुआ, जबकि आदी सनातन देवी देवता धरम था, अब वो है, तमो परधान हो गए हैं, बाप खुद ही अपना परीचे रचता, रचना का परीचे देते हैं, बाप तुमारे पास परदर्शनी में इतने आते हैं, समझते थोड़े हैं, परदर्शनी म परदर्शनी में तुमारे पास इतने सारे आते हैं, वो समझते थोड़े हैं, बच्चों को भी ऐसे समझाना है, लक्षमी नारेन का चितर दिखाना है, ये विश्व में शांती स्थापन हो रही है, आदि सिनातन देवी देवता धरम का पांडेशन है, नहीं तो बाप स्थापन कर रहे हैं, देवताओं को पवित्र धर्म, पवित्र करम था, अब ये है विश्यस वर्ड, नहीं दुनिया को कहा जाता है वाइसलेस वर्ड, निर्विकारी दुनिया देवताओं को पवित्र धर्म, पवित्र करम था, अब वो है विश्यस वर्ड, नहीं दुनिया में कहा जाता है वाइसलेस वर्ड, अब समझाना पड़े तो विचारों को कुछ कल्यान हो, बाप को ही कल्यान का अकारी कहा जाता है, वे जाते हैं, ग्यान से सद गती होती है, इस पर रोज टाइम लेकर समझा सकते हो, बोलो, रश्टा और रचना के आदी मध्य अंत को हम ही जानते हैं, यह गीता का एपिसोड चल रहा है, जिसमें भगवान ने आका राज योग सिखाया है, डबल सिर्टाज बनाया है, यह लक्ष्मी नारेन भी राज योगी से डबल सिर्टाज धारी बनते हैं, वर्दान है, धर्नी, नाव्ज और समय को देख, जान को परतक्ष करने का कारे करने, कारे करने वाले नौलेज़ फुल, धर्ती, नाव्ज और समय, तीन सुरे, जदी धर्नी में ठीक है, सत्व बदान है, और जिसकी नव्ज ठीक नहीं है, हमको अपने कर्मों का फल मिलेगा न, वाबा सब को सब सिदाक देते हैं, वैसे तो किसी को सजा देते नहीं, दुख देते नहीं, पर तो निमित बने हुए हैं, लेकिन इसका आर्थ ये नहीं के आते ही किसी को नई ज्यान की नई नई बाते सुना कर मुझा दो, धर्नी धर्ती में लोग क्या समझ सकती है, समय, सित्ती, धर्ती देखो भी कितना वो ग्यान को समझ सकने लाइक है, कमजोर है तो उसको टॉनी के दो, पर संसा करो उसकी, तो इसकी नवस देखो कहां बिमारी है, फिर उसका इलाज़ चुरूए, यह नॉलिजफुल की निशानी है, आत्मा में नॉलिजफुल, आत्मा की इच्छा देखो, नर्जफ देखो, धर्नी देखो, लेकिन अंदर सत्यता की निर्भैता कोई की शक्ती जरूँ है, तो उसके अंदर यह नहीं कि डर्ने की किसी परकार की निर्भै ना हो, उसमें कितनी ताक़ है, नल देखो, धर्नी बनाओ, उन्हें तयार करो, लेकिन अंदर सच्छाए के निर्भैता की शक्ती जरूँ है, अंदर में सत्यता की निर्भैता की शक्ती जरूँ है, तब सत्य ग्यान को परकास में लापाने देए, मेरा कहना माना, छोटी बात को बड़ा बनाना, मेरा कहना मेरा मैं कह रहा हूँ न, मेरे एंकार में आना, छोटी बात को बड़ा बना देना, और तेरा कहना माना, परिबात को छोटा बनाना, ओम सामत.